Arvind Kejriwal को जमानत नहीं मिलने पर चिंता जताते हुए 150 से अधिक वकीलों ने गुरुवार को भारत के प्रधान न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ को एक ज्ञापन भेजा है। CJI को दिए गए ज्ञापन में वकीलों ने कहा कि मामले की सुनवाई कर रहे जज ed और cbi के मामले में जमानत का अंतिम रूप से निपटारा नहीं कर रहे और लंबी तारीख दे रहे हैं। इसी प्रतिवेदन में यह भी कहा गया है कि Kejriwal की जमानत पर रोक लगाने वाले Justice Sudhir Kumar Jain को मामले की सुनवाई से खुद को अलग कर लेना चाहिए था, क्योंकि उनके सगे भाई ED के वकील हैं। चीफ जस्टिस को भेजे गए प्रतिवेदन में कहा गया है कि एएसजे न्यायबिंदु द्वारा अरविंद Kejriwal के लिए जमानत आदेश पारित किए जाने के तुरंत बाद राउज एवेन्यू कोर्ट के जिला जज द्वारा एक आंतरिक प्रशासनिक आदेश जारी किया गया, जिसमें सभी अवकाश अदालतों को निर्देश दिया गया कि वो किसी भी मामले में कोई अंतिम आदेश पारित नहीं करेंगे और केवल नोटिस जारी करेंगे। हालांकि सूत्रों ने बताया है कि वकील Anurag Jain कथित आबकारी नीति घोटाले से संबंधित धनशोधन के किसी भी मामले को नहीं देख रहे। इस प्रतिवेदन पर एक सौ सत्तावन वकीलों द्वारा हस्ताक्षर किए गए इस प्रतिवेदन पर aam aadmi party के विधि प्रकोष्ठ के प्रमुख वकील संजीव नसियार के हस्ताक्षर भी हैं। ये प्रतिवेदन इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि अवकाशकालीन न्यायाधीश न्यायबिंदु द्वारा 20 जून को दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद Kejriwal को कथित आबकारी नीति घोटाले से जुड़े धनशोधन के एक मामले में जमानत दिए जाने के मद्देनजर भेजा गया है। मामले में ED की अपील पर दिल्ली उच्च न्यायालय ने जमानत आदेश पर रोक लगा दी थी। high court द्वारा निचली अदालत के जमानत आदेश को तत्काल सूचीबद्ध करने, सुनवाई करने और स्थगन लगाने का उल्लेख करते हुए प्रतिवेदन में कहा गया है कि भारतीय न्यायपालिका के इतिहास में ऐसा पहले कभी नहीं देखा गया है और इसने कानूनी बिरादरी के मन में गहरी चिंता पैदा कर दी है।